तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब? आइए क्लास ट्वेल्थ मैथमेटिक्स में टाइप्स ऑफ फंक्शंस के बारे में कंसीडर किया जाए। देखिए, कुछ टाइप्स ऑफ फंक्शंस आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ के आए हैं। फंक्शंस के कुछ टाइप्स आप क्लास इलेवेंथ में ऑलरेडी पढ़े हैं, तो कुछ और टाइप्स हम यहाँ पे कंसिडर करते हैं। तो डिफिनेशन ये लिखी जा रही है कि let f x to y be a function. कोई एक फंक्शन है सेट एक्स से सेट वाई में, then this function is said to be one one. इस फंक्शन को वन वन बोला जाएगा या injective function. One one function को ही हम इंजेक्टिव फंक्शन भी बोलते हैं। इफ कब अगर x one does not equal to x two है, then f of x one does not equal to f of x two होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि जैसे देखिए कि सेट एक्स से वाई में कोई भी फंक्शन वन वन कब होगा, जब सेट एक्स के जब, जब सेट एक्स के एलिमेंट्स की इमेज क्या होनी चाहिए, डिफरेंट होनी चाहिए। मतलब सेट एक्स के जो डिफरेंट एलिमेंट्स हैं उनकी इमेजेस क्या होनी चाहिए, डिफरेंस होनी चाहिए, तब ये फंक्शन क्या होता है, वन वन होता है। That is हमने ये भी लिखा है, that is a function f x to y is said to be one one function if different elements of x have different images in y. ठीक है, सेट एक्स के जो डिफरेंट एलिमेंट्स हैं उनकी इमेज भी क्या होनी चाहिए, डिफरेंट होनी चाहिए। ठीक है, और एक, एक और बात यहाँ पे आप समझ लीजिए, or equivalently if f of x one is equal to f of x two then x one is equal to x two होना चाहिए। ठीक है, इसको हम एक एग्जांपल में बताएंगे कि इसका मतलब क्या है, इसको हम क्यों यूज करते हैं। इसमें यह बोला जा रहा है कि अगर एलिमेंट्स की इमेजेस इक्वल हैं तो एलिमेंट्स भी क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए वन वन फंक्शन के लिए। ठीक है, तो आइए कुछ एग्जांपल्स कंसिडर किया जाए। इसमें देखिए हमने ये किया है कि दो फंक्शन हम सपोज किए हैं, दो फंक्शन सपोज किए, एक फंक्शन सेट ए से सेट बी में है और दूसरा फंक्शन सेट एक्स से सेट वाई में है। और एफ जो फंक्शन है इस तरीके से डिफाइंड है। आप देखिए कि वन की इमेज क्या है, वन की इमेज सी है, टू की इमेज ए है, थ्री की इमेज बी है और फोर की इमेज ई है। तो चेक करिए कि यह फंक्शन वन वन है कि नहीं है। देखिए एलिमेंट्स डिफरेंट हैं तो उनकी इमेजेस भी क्या है, डिफरेंट हैं। देखिए एलिमेंट्स डिफरेंट हैं तो इनकी इमेज भी क्या है, डिफरेंट है, इसलिए ये फंक्शन क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। इस वाले में देखिए दूसरे वाले, दूसरे वाले फंक्शन में कोई फंक्शन जी डिफाइंड है कहां से कहां पे, सेट एक्स से सेट वाई में, और इसके एलिमेंट्स क्या है, वन टू थ्री फोर, इसके एलिमेंट्स क्या है, ए बी सी है। तो ये फंक्शन वन वन होगा। आइए चेक किया जाए। देखिए वन की इमेज क्या है, ए है, टू की इमेज क्या है, सी है, थ्री की इमेज क्या है, बी है, और फोर की इमेज ए है। तो यहां पे देखिए वन और फोर दो डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, वन और फोर दो डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, लेकिन इनकी इमेज क्या है, सेम है। यहाँ पे देखें वन और फोर दो डिफरेंट एलिमेंट हैं, लेकिन इनकी इमेज ए सेम है, तो ये फंक्शन वन वन होगा, ये फंक्शन वन वन नहीं होगा। ठीक है, तो आइए कुछ और एग्जांपल कंसिडर किया जाए। इसमें देखिए फिर से हमने क्या किया है, दो फ़ंक्शन सपोज़ किया है। फ़ंक्शन एफ़ जो है वो सेट ए से सेट बी में है और सेट ए के एलिमेंट्स क्या है, A B C D E हैं और सेट बी के एलिमेंट्स क्या है, one two three four five हैं। तो इसमें देखिए ए की इमेज क्या है, फाइव है, बी की इमेज क्या है, वन है, सी की इमेज वन है, डी की इमेज थ्री है और ई की इमेज क्या है, टू है। तो यह फ़ंक्शन वन वन होगा नहीं होगा, यह फ़ंक्शन वन वन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखें बी और सी दो डिफरेंट एलिमेंट हैं लेकिन इनकी इमेज वन क्या है, सेम है। बी और सी दो डिफरेंट एलिमेंट हैं लेकिन इनकी इमेज वन क्या है, सेम है। और बी और सी दो डिफरेंट एलिमेंट्स ही होंगे क्योंकि एक सेट में एक एलिमेंट एक से अधिक बार नहीं लिखा जाता, ठीक है। तो आप कंफ्यूज मत होइए कि बी और सी सेम हो सकता है, ऐसा नहीं हो सकता। B does not equal to C होगा क्योंकि सेट ए की ये एलिमेंट्स हैं, तो सेट सेट किसी भी सेट में हम एलिमेंट्स को रिपीट नहीं करते हैं। तो यहाँ पर देखें बी और सी दो डिफरेंट एलिमेंट हैं लेकिन लेकिन इनकी इमेज वन क्या है, सेम है, तो इसलिए फ़ंक्शन वन वन नहीं होगा, ठीक है। इस जी फ़ंक्शन में देखें, जी फ़ंक्शन में जी फ़ंक्शन लिया गया है सेट एक्स से सेट वाई में और जी के एलिमेंट्स क्या है, सॉरी जी एक्स के एलिमेंट्स क्या है, A one A two A three A four और सेट वाई के एलिमेंट्स क्या है, B one B two B three B four B five. तो यहाँ पर देखिए ए वन की इमेज बी वन है, ए टू की इमेज क्या है, बी थ्री है, ए थ्री की इमेज क्या है, बी टू है और ए फोर की इमेज क्या है, बी फाइव है। तो इसमें देखिए सारे डिफरेंट एलिमेंट्स की इमेज क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। जितने भी डिफरेंट एलिमेंट्स हैं उनकी इमेज भी क्या है, डिफरेंट है, इसलिए फ़ंक्शन क्या है, वन वन है, ठीक है। अब हम एक और क्वेश्चन डिस्कस करें। जैसे इसमें यह बोला जा रहा है कि so that the function f from natural number to natural number, तो इसमें यह बोला जा रहा है कि एफ जो फ़ंक्शन है वो सेट ऑफ़ नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में डिफाइंड है और इस तरीके से f x equal to two x, मतलब क्वेश्चन ये है कि एफ एक फ़ंक्शन है सेट ऑफ़ नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में जो इस तरीके से डिफाइंड है f x equal to two x, तो इस फ़ंक्शन को हमको प्रूव करना है कि यह फ़ंक्शन क्या है, वन वन है। तो ध्यान से देखें इसके एलिमेंट्स कैसे आएँगे, वन की इमेज क्या आएगी, टू आएगी, वन की इमेज क्या आएगी, टू आएगी, क्योंकि देखें एफ ऑफ़ वन क्या होगा, एफ ऑफ़ वन हो जाएगा टू इंटू वन मतलब टू, एफ ऑफ़ टू क्या होगा, टू इंटू टू मतलब फोर, तो एफ ऑफ़ थ्री उसी तरीके से एफ ऑफ़ थ्री क्या होगा, सिक्स होगा, एफ ऑफ़ फोर क्या होगा, एट होगा। तो यह तो आप जानते हैं कि सेट ऑफ़ नेचुरल नंबर है उसमें तो इनफाइनाइट एलिमेंट्स हैं, तो आप कितने एलिमेंट्स पे ऐसे चेक करेंगे, कितने एलिमेंट्स को दिखाएँगे कि डिफरेंट एलिमेंट्स की इमेज क्या है, डिफरेंट है। तो इसी के लिए हमने आपको पीछे डेफिनेशन में बताया था कि हम आर इक्विवेलेंटली आर इक्विवेलेंटली ये बताया गया था आपको कि हम इसको कब यूज करेंगे। R equivalently if f of x one is to f of x two है तो ये इंप्लाई करे x one is to x two तो फ़ंक्शन वन वन मान लिया जाता है। मतलब हम ये सपोज करते हैं कि if f of x one is to f of x two, फिर हम अगर हम ये प्रूफ करते हैं कि x one is to x two है तो ये ये प्रूफ हो जाता है कि ये फ़ंक्शन क्या है, वन वन है। तो इसी आइडेंटिटी को हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो देखिए मतलब हम ये यूज करेंगे, हम ये सपोज करेंगे कि if f of x one is to f of x two है तो हम ये प्रूव करेंगे कि एक्स वन इक्वल टू क्या है, एक्स टू है, तो ये प्रूफ हो जाएगा कि फंक्शन क्या है, वन वन है। ठीक है, तो देखिए एफ वन वन क्यों है उसका रीजन लिखा जा रहा है। अगर हमने ये सपोज किया, इसको कंसिडर किया कि f of x one is equal to f of x two, तो देखें एफ ऑफ एक्स वन कितना होगा, टू एक्स वन, और एफ ऑफ एक्स टू कितना होगा, टू एक्स टू होगा। तो हमने ये यहाँ से कंसिडर कर रहे हैं f of x one is equal to f of x two, तो ये क्या इंप्लाई करेगा कि two x one is equal to two x two according to यहाँ कंडीशन डिफिनीशन। तो देखें two x one is equal to two x two, तो ये क्या इंप्लाई करेगा कि x one is equal to x two है। तो देखिए ध्यान से, आपने f of x one is equal to f of x two से स्टार्ट करके ये प्रूव कर दिया कि x one is equal to x two है, तो ये फंक्शन क्या हो जाएगा, फंक्शन वन वन हो जाएगा। ठीक है, तो हमने क्या किया इसमें, हमने ये किया क्योंकि ये तो सेट ऑफ, ये तो इनफाइनाइट सेट है, तो कितने डिफरेंट एलिमेंट की आप डिफरेंट दिखाएँगे, ऐसे ऐसे कैसे कितने बहुत ढेर सारे इसमें एलिमेंट्स हैं। तो इसके लिए हम इस, इस डिफिनीशन को यूज करते हैं। हम ये सपोज कर लेते हैं कि f of x one is equal to f of x two है, और फिर इस कंडीशन जो जिस तरीके से फंक्शन डिफाइंड है उसको यूज करके हम ये प्रूव कर देते हैं कि x one is equal to x two है, तब ये फंक्शन वन वन हो जाता है। जैसे हमने क्या किया, हमने f of x one is equal to f of x two लिया और इस, तो फिर फंक्शन क्या हो गया, फंक्शन इस तरीके से डिफाइंड है f x equal to two x, तो हमने ये लिया f of x one is equal to f of x two, तो हमको क्या मिला two x one is equal to two x two, तो फिर से यहाँ से हमको क्या मिला x one is equal to x two. तो इसका मतलब क्या है कि फंक्शन क्या है, वन वन है। तो होपफुली आप समझ पाए होंगे। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन कंसिडर किया जाए। तो आइए एक और क्वेश्चन डिस्कस, डिस्कस किया जाए। इसमें कह रहा है कि in each of the following cases state whether the function is one one, justify your answer. तो पहला पार्ट इसका है कि एफ कोई फंक्शन है रियल नंबर से रियल नंबर में और वो इस तरीके से डिफाइंड है थ्री माइनस फोर एक्स, और दूसरा पार्ट है कि एफ कोई भी, अ, फंक्शन है रियल नंबर से रियल नंबर में और वो इस तरीके से डिफाइंड है f x is equal to one plus x square. तो आइए पहला पार्ट, अ, देखा जाए इसमें। तो पहले पार्ट में कह रहा है कि कोई फंक्शन है रियल नंबर से रियल नंबर में, वो इस तरीके से डिफाइंड है f x is equal to three minus four x. तो हमने क्या, अब देखिए फिर से रियल नंबर तो इनफाइनाइट सेट है, इसमें बहुत ढेर सारे एलिमेंट्स हैं। रियल नंबर एक इनफाइनाइट सेट है, तो इसमें इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, तो आप कितने एलिमेंट्स पे वन वन चेक करेंगे। तो इसलिए हमने क्या किया, हमने सपोज किया कि f of x one is equal to क्या है, एफ ऑफ एक्स टू है, और फिर हम ये प्रूव करेंगे कि x one is equal to क्या है, एक्स टू है। तो ये सपोज किया गया let f of x one is equal to f of x two. तो देखिए एफ एक्स कैसे डिफाइंड है, थ्री माइनस फोर एक्स, तो एफ ऑफ एक्स वन कितना होगा, three minus four x one होगा, और f of, f of x two कितना होगा, three minus four x two होगा। ठीक है, तो थ्री थ्री कैंसिल होगा, फिर नेक्स्ट लाइन में minus four minus four cancel होकर क्या इंप्लाई करेगा, x one is equal to x two आएगा। तो देखिए हमने क्या सपोज किया, हमने सपोज किया कि f of x one is equal to f of x two है, और हमने ये प्रूव कर दिया कि x one is equal to क्या है, एक्स टू है, इसलिए फंक्शन क्या है, वन वन है। दूसरा पार्ट क्या कह रहा है इसमें, दूसरा पार्ट कह रहा है कि कोई भी फंक्शन है रियल नंबर से रियल नंबर में और वो इस तरीके से डिफाइंड है f x is equal to one plus x square. तो हम इसको ये प्रूफ करेंगे कि एग्जांपल के थ्रू कि ये फ़ंक्शन वन वन नहीं है। देखें कैसे नहीं है। इसमें ये बहुत ढेर सारे एलिमेंट्स रियल नंबर में होते हैं, लेकिन हमने माइनस वन वन लिया। आप दूसरे एलिमेंट से भी इसको चेक करें कि ये वन वन नहीं है। जैसे देखें माइनस वन और वन हमने लिया तो एफ़ ऑफ़ वन हम कंसिडर करेंगे तो एफ़ ऑफ़ वन कितना आएगा? वन प्लस वन का होल स्क्वायर तो ये कितनी वैल्यू आ जाएगी? वन प्लस वन टू आ जाएगी। और एफ़ ऑफ़ माइनस वन कितना आएगा? वन प्लस माइनस वन का होल स्क्वायर तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी? टू आएगी। अब देखिए ध्यान से एफ़ ऑफ़ वन और एफ़ ऑफ़ माइनस वन की वैल्यू कितनी आ रही है? टू आ रही है। आ रही है। एफ़ ऑफ़ वन और एफ़ ऑफ़ माइनस वन की वैल्यू कितनी आ रही है? टू आ रही है। लेकिन एफ़ ऑफ़ वन और एफ़ ऑफ़ वन और एफ़ ऑफ़ एफ़ ऑफ़ वन और एफ़ ऑफ़ माइनस वन की वैल्यू तो क्या है? सेम है, टू है। लेकिन वन और माइनस वन इक्वल नहीं होते हैं। तो इसमें देखिए एलिमेंट्स तो डिफरेंट हैं, लेकिन उनकी इमेज क्या है? सेम है। एलिमेंट्स एलिमेंट्स तो डिफरेंट हैं, वन और माइनस वन डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, लेकिन इनकी इमेज क्या आ रही है? सेम आ रही है, टू आ रही है। तो इसलिए फ़ंक्शन क्या है? वन वन नहीं होगा। ये फ़ंक्शन वन वन नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि एफ़ ऑफ़ वन भी कितना है? टू है, और एफ़ ऑफ़ माइनस वन भी क्या है? टू है। लेकिन वन और माइनस वन इक्वल नहीं होते हैं। तो इसमें देखिए डिफरेंट एलिमेंट की इमेज सेम आ गई, इसलिए फ़ंक्शन वन वन नहीं है। तो होपफुली आप समझ पाए होंगे। Thank you very much.